लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले बाजार में बहुत सारे टूथ पेस्ट मौजूद हैं और उनके रंग विरंगे रंगों को देख कर बहुत सारे लोग आसानी से अकरशित हो जाते हैं ऐसे में क्या आपने टूथ पेस्ट को खरीदते समय कभी ये सोचा है कि टूथ पेस्ट का रंग अलग-अलग क्यों होता है या फिर ऐसा करने की मंचा के पीछे क्या बात है ज्यादतर लोग इसे टूथ पेस्ट को आकरशित करने की कला के रूप में लेते हैं अगर आप कुछ ऐसा ही सोच रहे हैं तो ऐसा बिलकुल नहीं है क्योंकि टूथ पेस्ट का हर रंग कुछ कहता है बाजार में आपको काले, लाल, नीले और हरे रंग के मार्ट वाले टूथ पेस्ट मिल जाएंगे इसलिए खरीदते समय इन लेबल्स को देखना कभी ना भूले क्योंकि ऐसा करना आपकी सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है आपने टूथ पेस्ट के नीचे वाले हिसे पर काले रंग की अगर कोई पट्टी देखी है तो उस टूथ पेस्ट को भूल से भी नहीं परीदना चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि काला रंग के मार्क वाले टूथ पेस्ट में केमिकल्स की मात्रा सबसे अधिक होती है टूथ पेस्ट में अगर लाल रंग का मार्क है तो इसका मतलब है कि काले मार्क वाले टूथ पेस्ट से थोड़ा बेहतर है यानि कि इ इसमें प्राक्रितिक तत्वों के अलावा इसमें मेडिकेशन भी शामिल है। हरे रंग के मार्क वाले टूथ पेस्ट को सेहत के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। हरे रंग वाले माक का मतलब है कि टूथ पेस्ट को बनान में केवल प्राक्षितिक तत्वों का ही इस्तिमाल किया गया है जो सेहत की दृष्टी से पूरी तरह से सुरक्षित है